हेलो एवरीवन, आज है फिफ्टीन फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Delta Corp के बारे में। देखिए, दो सौ ग्यारह रुपए का ये शेयर है और Delta Corp जो है वो जानी जाती है कंपनी कसिनोज के लिए, और इस वीडियो में हम उसके बारे में डिस्कस भी करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो दो सौ ग्यारह रुपये का शेयर है Delta Corp का, और जिस बिजनेस में ये कंपनी इन्वॉल्व है उस बिजनेस को सबसे ज़्यादा धक्का पहुंचा था जब भारत में कोविड आया था, क्योंकि जाहिर सी बात है कोविड में सब कुछ बंद था, तो कसिनोज वगैरह भी बंद थे, गैम्बलिंग वगैरह भी बंद थी, तो जाहिर सी बात है कोई नहीं जा रहा था वहाँ पर, और लंबे समय तक इनको लॉसेस होते रहे, नुकसान होता रहा। और दूसरी एक बड़ी बात है कि जब भी मंदी आती है तब भी इनकी हालत ख़राब होती है। तो हाल फिलहाल में दोनों ही सिनारियों को अगर हम देखें तो हालांकि कोविड तो नहीं है, लेकिन कोविड की खबरें आ रही है और मंदी की खबरें भी आ रही है, और डेफिनेटली थोड़ा बहुत हैम्पर होता भी है ऐसे सिचुएशन में ये शेयर। लेकिन अगर हम पिछले एक महीने की बात करें तो पिछले एक महीने में Delta Corp का जो शेयर है उसमें तकरीबन पाँच परसेंट की गिरावट भी है। दो सौ चौबीस से एक सौ नब्बे तक भी गया था शेयर, वापस बाउंस बैक कर गया, वापस अभी करेक्शन दिखा रहा है ये। इवन अगर हम एक साल की भी बात करें तो पिछले एक साल में Delta Corp का जो शेयर है उसमें सत्ताईस परसेंट की बहुत बड़ी गिरावट है। तीन सौ तैंतीस रुपए के ऊपर शेयर था, लगातार भैया बहुत बड़ी पिटाई हुई थी इसकी, एक सौ साठ रुपए तक चला गया था ये, लेकिन वापस बाउंस बैक कर रहा है ये। और तीन सौ तैंतीस से जब इसकी पिटाई होना शुरू हुई, जो मेजर रीजन था वो जाहिर सी बात है मार्केट टूट रहा था, उसमें रशिया यूक्रेन क्राइसिस भी कहीं ना कहीं इन्वॉल्व था यहाँ पर इस दौरान। इसके अलावा कोविड के बढ़ते खबरें की भी बीच-बीच में एक चर्चा हो रही थी, और जाहिर सी बात है ऑफ सीजन वाला भी माहौल था, क्योंकि अगर हम देखें जो गिरावट आई थी वो यहाँ पर देखने को मिली थी, बाद में दोबारा तेज़ी पकड़ ली, अब वापस ये गिरना शुरू हो रहा है। तीन साल की अगर हम बात करेंगे तो पिछले तीन सालों में Delta Corp का जो शेयर रहा है वो शेयर ऑलमोस्ट ढाई परसेंट की ग्रोथ दिखा चुका है। जैसे कि मैंने कहा कि कोविड के बाद हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी इनकी, बाद में बहुत बड़ी तेज़ी दिखाई, बहुत बड़ी, अब दोबारा करेक्शन दिखाया है, दोबारा थोड़ी बहुत तेज़ी दिखाई, दोबारा करेक्शन दिखा रहा है। Delta Corp देखा जाए तो मिड कैप शेयर है, पाँच हज़ार पाँच सौ करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। यहाँ पर अगर हम बात करें इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स की तो इनके रेवेन्यू बढ़े थे और काफ़ी अच्छे बढ़े थे पिछले साल के मुकाबले। दो सौ सत्तर करोड़ का इनका रेवेन्यू रहा, और जो पिछले साल इसी क्वार्टर में सिर्फ पचहत्तर करोड़ का ही था। जाहिर सी बात है कोविड की एक वजह थी यहाँ पर, लेकिन अब वो नहीं है। और जो लॉस था, क्योंकि कोविड में भर, इनको भर भर के लॉस हुए थे, लेकिन अब धीरे धीरे कंपनी प्रॉफिट में आ चुकी है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और दिसंबर क्वार्टर से अच्छी उम्मीद है, क्योंकि जाहिर सी बात है दिसंबर और जो मार्च क्वार्टर होता है ये वो क्वार्टर होता है जहाँ पर गोवा में सबसे ज़्यादा भीड़ लगती है और ऐसे में इनके जो क्रूज़ कसिनोज है वो भरे रहते हैं, क्योंकि इनका जो मेजर बिजनेस है वो गोवा से है। इनके क्रूज़ कसिनोज भरे रहते हैं और जाहिर सी बात है फ़ायदा तब होगा ही होगा, क्योंकि ज़्यादा लोग वहाँ पर तब विजिट करते हैं। कंपनी को लेकर अगर हम देखें तो डिविडेंड पेइंग कंपनी है ये, पिछले साल पे किया था इसने डिविडेंड, वो भी हम बातचीत करेंगे। लेकिन कंपनी की वेबसाइट पर सबसे पहले चलते हैं तो वेबसाइट कुछ खास नहीं है, बहुत ही एवरेज किस्म की वेबसाइट, थोड़ा सा काम करना चाहिए इनको वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पर कंपनी का दो मेन बिजनेस है, एक है गेमिंग, जाहिर सी बात है आपको इनके क्रूज कसिनोज गोवा में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा है हॉस्पिटैलिटी, ठीक है, होटल बिजनेस। यहाँ पर गेमिंग में अगर हम चले तो कई सारे बिजनेस यहाँ पर गेमिंग में इन्वॉल्व है, जिसमें कसिनो भी है, ऑनलाइन गेमिंग भी है और, और भी कई तरीके की गेमिंग्स यहाँ पर हमें देखने को, जैसे कि मैं कसिनो की अगर हम बात करूँ तो कसिनोज में इनका जो सबसे बड़ा मेन ऑपरेशन है वो गोवा बेस्ड है, ठीक है। बहुत बड़ी फैसिलिटीज़ है यहाँ पर, जिसमें 970 जितनी गेमिंग पोजीशंस यहाँ पर देखने को मिलती है और 1000 स्क्वायर फीट जितना डेडिकेटेड भैया इनका डाइनिंग एंड एंटरटेनमेंट जिस देखने को मिल रहा है। उसके अलावा कुछ क्रूज कसिनोज भी वहाँ पर चलते हैं इनके। इतना ही नहीं, इसके अलावा कंपनी की एक और फैसिलिटीज़ भी है, गोवा के अलावा सिक्किम में भी है, सिक्किम में भी इनकी बहुत बड़ी फैसिलिटीज़ है। इसके अलावा नेपाल काठमांडू में भी इन्होंने गेमिंग शुरू किया है, फैसिलिटीज़ यहाँ पर शुरू करी है। दमन में आने वाला है, दमन में आ, मतलब काम चल रहा है अभी, और वो भी लार्जेस्ट है, दमन में सबसे लार्जेस्ट शुरू हो कसिनो रिजॉर्ट शुरू होने वाला है इनका, जो कि बहुत बड़ी बात है। इंफ्रास्ट्रक्चर में काफ़ी सारे इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं इनके। तो देखो कसिनो का बिजनेस हम सब जानते हैं कि तब चलेगा जब लोगों के हाथ में पैसा होगा, लोग जाएंगे घूमने फिरने जाएंगे, ठीक है, तो तब ज़्यादा इनका चलता है। कई सारी गेम्स हैं यहाँ पर, हालांकि ज़्यादातर गेम्स है वो कसिनो की ही है। इसके अलावा ऑनलाइन गेमिंग्स में भी कंपनी है, अड्डा फिफ्टी टू डॉट कॉम जो है वो भी इन्हीं का है। तो देखा जाए तो कंपनी अच्छी पोजीशन में ज़रूर है, लेकिन हाँ लोगों के हाथ में पैसा होना ज़रूरी है और लोग घूमने जाए ये भी ज़रूरी है। According to money control user hundred percent लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। और कंपनी के अगर मैं बात करूँ रेवेन्यू के बारे में तो सबसे ज़्यादा ख़राब इनके रेवेन्यू 2021 में थे, काफ़ी बड़ा झटका लगा था, लेकिन वापस से रिकवर हो गया। 616 करोड़ का रेवेन्यू रहा 2022 में, लेकिन 2023 में अब तक का सबसे हाईएस्ट रेवेन्यू कंपनी दिखा सकती है, क्योंकि इनका जो रेवेन्यू रहा है वो 250 करोड़ से ज़्यादा का ही रहा है। और अभी दिसंबर के भी रिजल्ट्स आने बाकी है, तो देखते हैं क्या होता है। लेकिन हाँ 2023 में कंपनी 1000 करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू दिखा सकती है। जहाँ तक बात है प्रॉफिट्स की, तो लॉस इनको 2021 में हुआ ज़रूर था, लेकिन अब वापस कंपनी प्रॉफिट में आ चुकी है और अभी इनका जो प्रॉफिट है वो एटलीस्ट 60-70 करोड़ का क्वार्टरली देखने को मिल भी रहा है।
अगर Delta Corp में देखा जाए तो परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं रहा है, वैल्यूएशन भी थोड़ा सा महंगा है, 83 का पी रेशियो, सेक्टर पी हालांकि 138 है, लेकिन प्रॉफिट का भी अच्छा साइन है। ग्रोथ देखा जाए तो काफ़ी पीछे है अभी मार्केट से, और क्योंकि तीन सालों में ढाई परसेंट का ही इनके शेयर प्राइस में भी ग्रोथ आया है। इसके अलावा होल्डिंग की हम बात करें तो प्रमोटर के पास जो होल्डिंग है वो काफ़ी कम है, 33.31% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, 12.72% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है, 0.13% डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, 6.72% है एफआईएल्स के पास, और रिटेल और अदर की कुल मिलाकर 47.11% की होल्डिंग है, जिसमें से रिटेल इन्वेस्टर्स के पास 30.14% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। तो देखो ओवरऑल कंपनी जो है वो खराब तो पहली चीज़ नहीं है और बड़े एक्सपांशन की तरफ भी जा रही है। हालांकि कसिनोज वगैरह भारत में बहुत कम नज़र आते हैं, भारत में बहुत कम इनका चलन है, विदेशों में काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिलता ज़रूर है, लेकिन भारत में मुझे लगता है कि धीरे धीरे ये भी बढ़ेगा आने वाले दौर में, और कहीं ना कहीं लोग जब घूमने फिरने जाएंगे तो कसिनोज वगैरह में एंट्री लेना कोई पसंद, क्योंकि काफ़ी लोग जानते नहीं हैं, ठीक है, एक अवेयरनेस नहीं है यहाँ पर, और वो भी आने वाले दिनों में देखने को मिलेगी आपको। और पहली चीज़ तो ये कि मंदी अगर आने वाले दौर में देखने को मिलती है, जैसे कि कोविड की खबरें हो या फिर काफ़ी लोगों की जॉब जाने को लेकर खबरें हो, इसका असर कहीं ना कहीं Delta Corp पे पड़ेगा ज़रूर। और Delta Corp का अगर शेयर टूटता है तो खरीदारी के मौके भी बनेंगे ज़रूर। तब दो सौ रुपये के नीचे मुझे लगता है कि खरीदारी के मौके बनेंगे, और उसके बाद हर बीस रुपये के लेवल पर आप चाहो तो लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पर एवरेज करके चल सकते हो। Delta Corp में बड़े बड़े धुरंधरों का भी पैसा लगा हुआ है, जिसमें से राधा कृष्ण दमानी से लेकर अगर हम बात करें तो हमारे जो बिग बुल है राकेश जी, उनका भी पैसा यहाँ पर लगा हुआ है। Delta Corp अगेन मैं कहूँगा कि ये नहीं कह रहा हूँ कि ब्लाइंडली आप यहाँ पर जाके खरीदारी करो, लेकिन अगर आपको लगता है कि आने वाले दौर में ये बिजनेस में दम है तो डेफिनेटली आप यहाँ पर जा सकते हो। और दूसरी बात ये कि गोवा में और सिक्किम वगैरह में और भी इंटरनेशनल जगह पे कंपनी जा रही है, तो कहीं ना कहीं हम सब जानते हैं कि भाई कसिनोज़ में जो जीतने वाला पार्टी होती है वो कसिनोज़ होता है, वो कोई वहाँ पे विजिट करने वाले नहीं होते हैं, ठीक है। तो याद रखिए इस चीज़ को। और हाँ, कंपनी मेरे हिसाब से एक्सपांशन की तरफ बढ़ रही है, धीरे धीरे इनके रेवेन्यू आपको बढ़ते नज़र आएंगे, क्योंकि अलग अलग फैसिलिटीज़ पर कंपनी अपने बिजनेस को बढ़ा भी रही है, जो कि अच्छी बात है। तो यही कहूँगा, खरीदारी करी है, बने रहिए। फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है, दो सौ रुपये के नीचे खरीदारी के मौके ढूंढने चाहिए, और हर बीस रुपये की गिरावट में, क्योंकि अभी भी मार्केट को आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हो, क्योंकि कई सारी मंदी की खबरें भी आ रही है, उसके अलावा कोविड की भी खबरें आ रही है। तो ऐसे में अगर ये टूटता है तो नीचे के लेवल पर एवरेज करने के मौके भी आपको ढूंढने चाहिए, इसलिए किसी एक लेवल पर बहुत सारे शेयर्स भी खरीद के नहीं बैठना चाहिए। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा, पसंद आए हो तो लाइक कर शेयर करें, चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और Delta Corp के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.